हेलो दोस्तों, नमस्कार सभी साथियों का Veda_Classes पर आज की दैनिक समसामयिकी 4 सितंबर की daily current affairs की Class में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, डेली समसामयिकी के इस Class में आपको मिलने वाले हैं आपकी आगामी परीक्षाओं के लिए कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आपके फाइनल सिलेक्शन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जो भी GK के क्वेश्चंस आते हैं उसमें जो Current Affairs के प्रश्न होते हैं, आप लोगों को भली भांति पता है कि Current Affairs के प्रश्नों की जो इसमें रोल होता है सिलेक्शन में वो बहुत ही अहम होता है और करंट अफेयर बहुत ही बड़ा होता है। तो यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं, ये डेली आपको यह क्लासेस मिलती हैं और इन क्लासेस में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलते हैं और साथ ही साथ में मेन क्वेश्चन के साथ में कुछ और भी प्रश्न ऐसे रहते हैं जो कि हाल फिलहाल चर्चा में रहते हैं। इस प्रकार से आपका पूरा का पूरा Current Affairs कंप्लीट हो जाता है और उसके साथ में स्टैटिक GK के भी पार्ट आपको यहाँ पर करवाए जाते हैं। तो हमारे साथ बने रहिए daily current affairs में, इस वीडियो को लास्ट तक देखें, पूरे सेशन में हमारे साथ बने रहें और आपको निश्चित रूप से इस सेशन के माध्यम से फ़ायदा होने वाला है। और यह वीडियो डेली सुबह छः बजे आपको हमारे चैनल पर अवेलेबल हो जाएगी। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। दोस्तों, आगे चलने से पहले आपके लिए एक बात है कि परिंदों को मंजिल मिल ही जाएगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं। वो लोग रहते हैं खामोश अक्सर ज़माने में जिनके हुनर बोलते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को अपना हौसला बनाए रखना है, आप लोगों को आपकी मंजिल ज़रूर मिलेगी। बस आप लोग खामोशी से, आप लोग शांत मन से केवल अपने काम में लगे रहिए। कहते हैं कि कर्म ही सबसे बड़ा होता है, तो अपने कर्म में लगे रहिए और आपका कर्म ही आपको एक दिन सफल बनाएगा। आप अपने कर्मों के माध्यम से ही आपका जो हुनर होगा, आपकी जो ताकत होगी, आपकी यह जो मेहनत है, आपकी आज की जो पसीने बहाने की आदत है, वह आपको एक दिन निश्चित रूप से सफल बनाएगी। तो चलिए इसी बात पर चलते हैं आज की आगे के Class में। आज का पहला प्रश्न है, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस दिए गए हैं बाईचुंग भूटिया, कल्याण चौबे, गुरप्रीत सिंह संधू और अनिरुद्ध थापा। तो यहाँ पर जो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन यानी ए I F F का जो अध्यक्ष है वह कल्याण चौबे को नामित किया गया है, कल्याण चौबे को नियुक्त किया गया है। यहाँ पर आपका जो सही उत्तर होगा वो होगा option number B, Kalyan Chaubey को ए I F F या ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और यह जो कल्याण चौबे हैं, तो कल्याण चौबे और बाईचुंग भूटिया इन दोनों लोगों के बीच में चुनाव हुए थे, जिसमें तैंतीस एक से कल्याण चौबे को जीत मिली, यानी कि कुल चौंतीस लोगों ने इसमें वोटिंग किया था और चौंतीस लोगों की वोटिंग में से तैंतीस वोट वह किसके, कल्याण चौबे को मिले को मिले और बाईचुंग भूटिया को सिर्फ एक वोट मिला। तो जो फाइनल यहाँ पर अध्यक्ष चुने गए वह वोट के हिसाब से कल्याण चौबे को ए I F F या ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का अध्यक्ष चुना गया। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना कब हुई थी, यानी कि ए I F F की जो स्थापना है वह जून उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी। जून 1937 में ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना की गई थी। फुटबॉल खेल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट है, जो फुटबॉल खेल है उसे सॉकर के नाम से भी जाना जाता है। जो फुटबॉल खेल है उसे ये दूसरे नाम से सॉकर के नाम से जाना जाता है। फुटबॉल के खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो फुटबॉल के खेल में कुल ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, यह भी आपको ध्यान रखना है। ये सारे के सारे स्टैटिक पार्ट हैं जो कि आपको खेल के जो पोर्शन होते हैं, खेल के जो प्रश्न उत्तर होते हैं, खेल के जो प्रश्न आते हैं उसमें आपको मिल जाते हैं। तो फुटबॉल के खेल में कितने खिलाड़ी? ग्यारह खिलाड़ी। फुटबॉल को अन्य किस नाम से जानते हैं? सॉकर के नाम से। और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना जून 1937 में हुई थी। सुब्रतो कप काफ़ी फेमस कप है यह जो है, तो सुब्रत सुब्रतो कप किससे? फुटबॉल से ही संबंधित है। सुब्रतो कप फुटबॉल से संबंधित या विभिन्न प्रकार के खेलों से संबंधित प्रमुख शब्दावलियाँ पूछ ली जाती हैं, उनसे संबंधित प्रमुख खिलाड़ी पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पर जो फुटबॉल से संबंधित प्रमुख शब्दावली है वह है striker, full back, half back, hand ball, referee, tie breaker, throw in और ब्लैक पर्ल। ये सारी की सारी जो शब्दावलियाँ हैं वह किससे? फुटबॉल से संबंधित है। इसके अलावा और भी कई सारी हैं, लेकिन यह प्रमुख हैं जो कि अक्सर पूछी जाती हैं। एक बार फिर से आप लोग इसको सुन लीजिए। Striker, full back, half back, hand ball, referee, tie breaker, throw in और ब्लैक पर्ल। ये सारी की सारी जो शब्दावली है या वर्ड्स हैं ये किससे? फुटबॉल से संबंधित होते हैं या फुटबॉल के खेल से। प्रमुख खिलाड़ी और उनके देशों के बारे में भी पूछा जाता है कि यह खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है या किस देश का रहने वाला है। तो यहाँ पर जो फुटबॉल के प्रमुख खिलाड़ी हैं वह लियोनेल मेसी हैं। लियोनेल मेसी किस देश के? अर्जेंटीना के रहने वाले हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं, ये पुर्तगाल के रहने वाले हैं। डेविड बेकहम ये ब्रिटेन के रहने वाले हैं। यदि भारत में बात करें तो भारत में बाईचुंग भूटिया हैं, सुनील छेत्री हैं, ये सारे लोग फुटबॉल से संबंधित हैं। आज का दूसरा प्रश्न देखते हैं। इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क का मंत्री स्तरीय आयोजन कहाँ किया गया? इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क का मंत्री स्तरीय आयोजन अमेरिका, जापान, सिंगापुर या ऑस्ट्रेलिया। तो इसका जो आयोजन है यह अमेरिका में किया गया। अमेरिका के लॉस एंजल्स में इसका आयोजन किया गया है और इसमें कुल तेरह देशों ने इसमें भाग लिया है।
इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क में ये अमेरिका के लॉस एंजल्स में हुआ और इसमें कुल कितने तेरह देशों ने भाग लिया। इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के मंत्री स्तरीय सम्मेलन में यदि पूछे कि भारत की तरफ से किसने भाग लिया है, तो भारत की तरफ से पीयूष गोयल ने भा-, ने भाग लिया है। और पीयूष गोयल कौन से मंत्रालय के मंत्री हैं? ये हैं कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर। कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर पीयूष गोयल हैं वर्तमान में, और इन्होंने ही इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क में जो लॉस एंजल्स में हुआ उसमें इन्होंने शिरकत की। पीयूष गोयल ने ही इसमें भाग लिया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है कि भारत किस देश को पछाड़ते हुए विश्व की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। तो जो ब्रिटेन है, जो ब्रिटेन या इंग्लैंड को है, तो इंग्लैंड को पछाड़ते हुए भारत पांचवें स्थान पर आ गया है। और जो भारत है वह अभी वर्तमान में पांचवीं विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, जबकि जो इंग्लैंड है यह विश्व की छठवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। अगर हम भारत की बात करें तो भारत की जो कुल अर्थव्यवस्था है वह चार सौ चौवन, आठ सौ चौवन बिलियन डॉलर की है, जबकि यह जो इंग्लैंड की है यह 816 बिलियन डॉलर की कुल अर्थव्यवस्था यहाँ पर है। अगली है विश्व की चार सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। पांचवें पर कौन सा है? पांचवें पर हमारा भारत है, छठवें पर इंग्लैंड है और पहले पर अमेरिका, दूसरे नंबर पर चीन, तीसरे पर जापान और चौथे पर जर्मनी। ये चार, अ, सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हैं, अमेरिका, चीन, जापान और जर्मनी। पांचवा भारत और छठवें पर ब्रिटेन या इंग्लैंड है। अगला है भारत संयुक्त अरब अमीरात की चौदहवीं संयुक्त बैठक मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ पर आयोजित की गई थी? तो अभी हाल में यह भारत और संयुक्त अरब अमीरात की भी संयुक्त बैठक हुई थी और यह अबू धाबी में आयोजित की गई। संयुक्त अरब अमीरात यूएई में अबू धाबी में ही इसकी बैठक हुई थी और यह किस क्रम की? चौदहवीं क्रम की यह बैठक थी। तीसरा प्रश्न है राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण, जिसे हम नलसा बोलते हैं, यानी कि नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी। क्या होगा इसका? नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी, राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? B K Tyagi, D Y Chandrachud, N Srinivasan, Anurag Tripathi. तो यहाँ पर जो नलसा का चेयरमैन या नलसा के जो अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं वह डी वाई चंद्रचूड़ नियुक्त किए गए हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण या नलसा का चेयरमैन डी वाई चंद्रचूड़ को नियुक्त किया गया है। नलसा का फुल फॉर्म आपने देखा ही, नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी होता है नलसा का फुल फॉर्म। और इसकी जो स्थापना हुई थी, नलसा की स्थापना हुई थी यह नाइनटीन नाइन्टी फाइव, उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना हुई थी। लेकिन इसका जो अधिनियम आया वह विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तानवे में इस अधिनियम को लाया गया, विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम 1997। लेकिन यदि स्थापना पूछे तो 1995 में, उन्नीस सौ पंचानवे में नलसा की स्थापना हो गई थी और इसका काफ़ी इतिहास पुराना है, इसलिए हमने सिर्फ, सिर्फ यहाँ पर यह बताया है कि इसकी स्थापना 1995 में हुई, लेकिन अधिनियम जो आया वह कब? 1997 में, उन्नीस सौ सत्तानवे में आया। एनसीआरबी की रिपोर्ट अभी आई थी, तो एनसीआरबी की स्थापना कब हुई थी? एनसीआरबी की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में, 1986 में हुई है। सीईआरटी की स्थापना कब हुई? सीईआरटी की स्थापना यह 2004 में हुई और यह मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स माइटी के अंतर्गत यह काम करता है। और इसके इसी ने अभी सिनर्जी नामक एक साइबर सिक्योरिटी एक अभ्यास भी किया था, सिनर्जी नाम का। और ये जो सिनर्जी नाम का साइबर सिक्योरिटी अभ्यास है, इसको हमने पिछली क्लास में कवर भी किया था। तो यह जो सिनर्जी है यह किसके द्वारा? C E R T, C E R T के द्वारा यह किया गया था। ठीक है, कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम इसका फुल फॉर्म होता है, याद कर लीजिएगा, computer emergency response team, computer emergency response team, response team. तो सीईआरटी का यह फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम और इसकी स्थापना 2004 में की गई थी। मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के अंतर्गत यह आता है। अगला प्रश्न है, भारतीय मूल के लक्ष्मण नरसिंहम को किस अमेरिकी बहुराष्ट्रीय कंपनी का सीईओ या मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है? एडोब, अल्फाबेट, स्टारबक्स या एप्पल। जो लक्ष्मण नरसिंहम है यह अपना कार्यकाल जनवरी 2023 से संभालेंगे, जनवरी 2023 से। और इन्हें जिस कंपनी का सीईओ या मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है उसमें ऑप्शंस आपके दिए गए हैं एडोब, अल्फाबेट, स्टारबक्स या एप्पल। तो इन्हें स्टारबक्स कंपनी का सीईओ नियुक्त किया गया है। ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा। और एडोब जो कंपनी है, एडोब कंपनी के साथ अभी हाल ही में एआईसीटीई ने डिजिटल साक्षरता बढ़ाने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं एडोब के साथ में। ठीक है, तो यहाँ पर लक्ष्मण नरसिंहम किस कंपनी के सीईओ नियुक्त किए गए? स्टारबक्स के नियुक्त किए गए हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अभी जो तमाम दुनिया की अग्रणी कंपनी है, टॉप टेन कंपनीज हैं, उनमें से कुछ जो भारतीय सीईओ हैं, जो अक्सर कंपनियां जो चर्चा में रहती हैं, उनके सीईओ देख लेते हैं। जैसे ट्विटर सीईओ, ये चिड़िया वाले भैया हैं, नीली चिड़िया वाले भैया हैं, जिसमें नीली चिड़िया बनी है। तो ट्विटर सीईओ, इनके ट्विटर के कौन सीईओ हैं? पराग अग्रवाल हैं, जिन्हें नवंबर दिसंबर 2021 में इन्हें ट्विटर का सीईओ नियुक्त किया गया था।
एडोब के सीईओ कौन है? एडोब के सीईओ वर्तमान में शांतनु नारायण हैं। और एडोब के साथ अभी हमने बताया कि एआईसीटीई ने डिजिटल साक्षरता को बढ़ाने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो एडोब के सीईओ भी आपको याद रखना है, शांतनु नारायण हैं। आईबीएम के सीईओ कौन है? आईबीएम के सीईओ वर्तमान में अरविंद कृष्णा हैं। और ये सारे लोग आप लोग देख ही रहे होंगे कि सारे के सारे लोग, सारे ये भारतीय हैं। माइक्रोसॉफ्ट की सीईओ, जो माइक्रोसॉफ्ट की सीईओ हैं वह कौन है? सत्या नडेला वर्तमान में माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं। और जो गूगल और अल्फ़ाबेट कंपनी है उसके सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई हैं। और गूगल की यदि पेरेंट कंपनी पूछे, कभी-कभी प्रश्न पूछता है कि जो गूगल की पेरेंट कंपनी है वह कौन सी है? गूगल की पेरेंट कंपनी, तो जो गूगल की पेरेंट कंपनी है वह अल्फ़ाबेट है। तो अल्फ़ाबेट और गूगल दोनों के ही सीईओ सुंदर पिचाई हैं। और सुंदर पिचाई और सत्या नडेला दोनों के ही अभी कौन सा पुरस्कार, पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया था। मास्टर कार्ड के सीईओ अजय पाल सिंह बग्गा हैं। मास्टर कार्ड पर आरबीआई ने अभी हाल ही में कुछ दिनों के लिए रोक लगा दी थी इसकी सेवाओं पर कि नए कार्ड ये जारी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो मास्टर कार्ड था इसने अपना जो डेटा था आरबीआई की गाइडलाइंस के अनुसार जो भारतीय लोगों का डेटा है, जो भी इनकी जानकारी है, निजी जानकारियाँ होती हैं इनके कस्टमर्स की, वह उसका डेटाबेस भारत में ही बनाया जाना चाहिए। लेकिन मास्टर कार्ड ने इसका डेटाबेस, ये अमेरिकी कंपनी है तो अमेरिका में बनाया था, इसलिए आरबीआई ने जा और कार्ड जारी करने पर रोक लगा दी थी। हालांकि जो कार्ड पहले चल रहे थे वह चलेंगे और अब वर्तमान में यह रोक भी हट गई, क्योंकि यह बात जो नवंबर की है। हालांकि जो ये और इसलिए क्योंकि करंट अफेयर कम से कम एक साल का पूछे जाने की पूरी की पूरी संभावना होती है, तो इसलिए भी इसको हमने यहाँ पर रखा। मास्टर कार्ड के सीईओ अजय पाल सिंह बग्गा हैं। अगला प्रश्न है, पांचवा राष्ट्रीय पोषण माह किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? यह पांचवा राष्ट्रीय पोषण माह ये कब से? एक से तीस सितंबर तक मनाया जा रहा है। एक से तीस सितंबर तक पांचवा राष्ट्रीय पोषण माह। तो यह पूछा गया है कि जो राष्ट्रीय पोषण माह है किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। पहला ऑप्शन दिया गया है उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, परिवार एवं स्वास्थ्य कल्याण मंत्रालय या महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। जो पांचवा राष्ट्रीय पोषण माह है यह महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर होगा, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय।
केसीसी की शुरुआत कब हुई थी? जो केसीसी यानी किसान क्रेडिट कार्ड की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई थी। और केसीसी की शुरुआत जो हुई थी यह उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई और अभी ये चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि इसका डिजिटलाइज डिजिटलाइजेशन करना है, डिजिटलाइजेशन करना। और यह Union Bank of India, Union Bank of India और किसके द्वारा, फेड, फेडरल बैंक है, तो फेडरल बैंक इन दोनों के, के साथ समझौते पर इसका डिजिटलाइज डिजिटल इसको बनाया जाएगा केसीसी को, इन दोनों बैंकों के सहायता से। शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि SCI, shipping corporation of India का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? बीके त्यागी को शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। हालांकि इनको अभी कल ही यह नियुक्त किए गए थे शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष। स्पर्श प्रणाली किससे संबंधित है? तो जो स्पर्श प्रणाली है पेंशन से संबंधित है। आईएमएफ का मुख्यालय, आईएमएफ का मुख्यालय Indian International Monetary Fund, International Monetary Fund, इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। अगला प्रश्न, महिला उद्यमों महिला उद्यमियों की मदद के लिए महिला निधि योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार के द्वारा की गई थी? एक्चुअल में जो महिला उद्यमी हैं या जो महिलाएं या जो लेडीज़ अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहती हैं या स्वयं का अपना स्टार्टअप लगाना चाहती हैं, उनके लिए महिला निधि नाम की एक योजना शुरुआत की गई है, जिसके द्वारा महिलाएं उस उस योजना से मदद ले सकती हैं। तो पूछा यह है कि यह जो योजना है महिला निधि योजना, ये किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? ऑप्शंस दिए गए हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तराखंड। तो महिला निधि योजना की शुरुआत राजस्थान के राजस्थान सरकार द्वारा की गई है और राजस्थान के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत हैं राजस्थान के मुख्यमंत्री। और राज्यपाल कौन है वहाँ पे? कलराज मिश्र। कलराज मिश्र की पुस्तक का नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। यहाँ पर सिलेक्शन वाले प्रश्नों में किस राज्य केंद्र सरकार ने ग्रामीण महिलाओं के लिए साथ योजना की शुरुआत की है? यह भी ग्रामीण महिलाओं की मदद के लिए ही ये योजना की शुरुआत की गई है, साथ योजना। और यह बताना है कि यह जो योजना है ये किस राज्य केंद्र शासित सरकार द्वारा शुरू की गई है। तो यह जो योजना है जम्मू कश्मीर के द्वारा शुरू की गई है। विष्णुगढ़ विष्णुगढ़ पीपल कोटी परियोजना किस राज्य में स्थित है? विष्णुगढ़ पीपल कोटी परियोजना के माध्यम से ऐसा सवाल उठाया गया कि इससे पर्यावरण को कुछ हानियां हो सकती हैं, इसलिए इसको इसके इंस्पेक्शन के लिए एक कमेटी गठित की गई है, जिसकी वजह से यह चर्चा में रहा। विष्णुगढ़ पीपल कोटी परियोजना यह उत्तराखंड में स्थित है। अभी इसी तरह से एक एनएचपीसी ने कोई एक एनएचपीसी की तरफ से एक और जो परियोजना थी वह थी दुगरी परियोजना, दुगरी जल विद्युत परियोजना। यह कहाँ पर? यह दुगरी जल विद्युत परियोजना यह हिमाचल प्रदेश में स्थित है।
अगला प्रश्न, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पहली अखिल भारतीय जिला कानूनी सेवा प्राधिकरण की बैठक का उद्घाटन कहाँ किया गया? हैदराबाद, नई दिल्ली, लखनऊ या गुवाहाटी? तो जो पहली अखिल भारतीय जिला कानूनी सेवा प्राधिकरण की बैठक है, इसका उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया है और यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है इसका उद्घाटन। सरकारिया आयोग ने अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की थी? जो ये सरकारिया आयोग है ये उन्नीस सौ तिरासी में गठित की गई थी केंद्र और राज्य सरकार के संबंधों के बीच को पता लगाने या उनको बेहतर बनाने के लिए सरकारिया आयोग उन्नीस सौ तिरासी में गठित किया गया था। किसके? केंद्र और राज्य सरकार के संबंधों पर समीक्षा के लिए इसका गठन किया गया था और सरकारिया आयोग ने अपनी रिपोर्ट है वह उन्नीस सौ अट्ठासी में सरकार को सौंपी थी। अगला प्रश्न है, मंत्रिपरिषद का सामूहिक उत्तरदायित्व किसके प्रति होता है? मंत्रिपरिषद का सामूहिक उत्तरदायित्व तो लोकसभा के प्रति होता है, लेकिन यदि व्यक्तिगत तौर पर पूछे कि किसी मंत्री का जो उत्तरदायित्व होता है वो किसके प्रति होता है, आपके ऑप्शंस दिए रहेंगे राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद या कुछ और, इनमें से कोई नहीं, इस प्रकार से ऑप्शंस दिए रहते हैं। तो यदि व्यक्तिगत पूछे कि किसी मंत्री के व्यक्तिगत तौर पर जो उत्तरदायित्व होता है वह किसके प्रति? राष्ट्रपति के राष्ट्रपति के प्रति होगा, क्योंकि किसी भी मंत्री को शपथ राष्ट्रपति के द्वारा ही दिलवाई जाती है या किसी मंत्री को जो नियुक्ति होती है वह प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा ही कोई भी मंत्री नियुक्त किया जाता है। तो इसलिए यदि व्यक्तिगत तौर पर पूछा जाए तो व्यक्तिगत तौर पर कोई भी मंत्री राष्ट्रपति राष्ट्रपति के प्रति या प्रेसिडेंट के प्रति उत्तरदायी होता है, जबकि सामूहिक रूप से अगर पूछे तो यह पूरी की पूरी मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। दिल्ली में कितनी लोकसभा सीटें हैं? तो दिल्ली में लोकसभा की सात सीटें हैं, जबकि राज्य विधानसभा की दिल्ली में सत्तर सीटें दिल्ली में स्थित हैं। किसी राज्य विधानसभा में मुख्यमंत्री सहित उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या का कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए? यानी कि यदि मान लीजिए कि सौ विधायक हैं किसी राज्य में या विधानसभा की कुल सौ सीटें हैं, तो प्रश्न का कहने का मतलब यह है कि इनमें से अधिकतम कितने मंत्री या कितने लोग मुख्यमंत्री सहित मंत्री में मंत्रिपरिषद में भाग ले सकते हैं, मंत्रिपरिषद के सदस्य हो सकते हैं। तो कुल सदस्य संख्या का पंद्रह परसेंट ही हो सकते हैं, लेकिन यदि दिल्ली विधानसभा का पूछे तो दिल्ली विधानसभा में यह दस प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। मान लीजिए कि अगर सौ सीटें हैं किसी विधानसभा में तो मुख्यमंत्री सहित पंद्रह लोग ही उस राज्य की मंत्रिपरिषद का हिस्सा हो सकते हैं, लेकिन यदि दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में दस से अधिक यह नहीं होगा।
अगला प्रश्न है, अल नजाह अल नजाह नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास राजस्थान में भारत और किस देश के बीच आयोजित किया जा रहा है? पहली बात तो दो तीन चीज़ें, जो संयुक्त सैन्य अभ्यास है उसका नाम क्या है? अल नजाह। और दूसरी बात यह है कि यह कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? तो यह राजस्थान में आयोजित किया जा रहा है अल नजाह। तो अब राजस्थान में आयोजित किया जा रहा है तो भारत तो शामिल होगा, लेकिन दूसरा देश इसमें कौन शामिल है? तो अल नजाह जो कि राजस्थान में आयोजित आयोजित किया जा रहा है, एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। यह भारत और किस देश के बीच किया जा रहा है? आपके ऑप्शंस दिए गए हैं बांग्लादेश, मलेशिया, ओमान या कतर। तो यह जो अल नजाह है यह भारत और ओमान के बीच संयुक्त सैन्य सैन्य अभ्यास है जो कि राजस्थान में आयोजित किया जा रहा है। वज्र प्रहार वज्र प्रहार अभी हाल ही में आयोजित किया जा रहा था, भारत और अमेरिका के बीच आयो, आयोजित किया जाता है और यह इस बार तेरहवां संस्करण होगा वज्र प्रहार का। और यह तेरहवां संस्करण कहाँ पर कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? यह भारत में हिमाचल प्रदेश में आयोजित किया जा रहा है। कहाँ पर? हिमाचल में आयो, आयोजित किया जा रहा है वज्र प्रहार और इसका जो संस्करण है वह तेरहवां संस्करण है। वोस्तोक 2022, ये जो वोस्तोक है यह भारत और रूस के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है। अगला प्रश्न है, पहला होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जा रहा है? छपने में बिल्कुल देर नहीं लगेगी इसको। पहला होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ऑप्शंस दिए गए हैं दुबई, पेरिस, लंदन या फिर रोम में। तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वह होगा दुबई, ऑप्शन नंबर ए। जो पहला होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन है वह दुबई में आयोजित किया जा रहा है। सिलेक्शन वाले प्रश्नों में जो चर्चा में रहे हैं, विश्व की पहली पेपरलेस सरकार दुबई की सरकार है, विश्व की पहली पेपर पेपरलेस सरकार। संयुक्त अरब अमीरात, जो संयुक्त अरब अमीरा अमीरात है उसका सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? Order of Zayed. Order of Zayed संयुक्त अरब अमीरात का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया जा चुका है। अगला प्रश्न है, लिबर्टी मेडल 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? जो लिबर्टी मेडल है यह व्लादिमीर जेलेंस्की को दिया गया है 2022 के लिए और यह जो व्लादिमीर जेलेंस्की है यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं, काफ़ी भली भांति जानते होंगे आप। तो यह जो मेडल है यह बेसिकली लोगों की स्वतंत्रता की रक्षा करने के लिए दिया गया है। किसके लिए? लोगों की स्वतंत्रता की रक्षा करने के लिए यह मेडल दिया गया है। स्वतंत्रता की रक्षा करने के लिए लिबर्टी मेडल 2022 से व्लादिमीर जेलेंस्की को सम्मानित किया गया है, यह दिया गया है। और यह जो मेडल है ये अक्टूबर नवंबर 2022 में दिया जाएगा। यूनेस्को विश्व शांति पुरस्कार यह एंजेला मर्केल को दिया गया। रमन मैग्सेसे अवार्ड कहाँ पर दिए जाते हैं? तो जो रमन मैग्सेसे अवार्ड हैं ये फिलीपींस मनीला में दिए जाते हैं। और फिलीपींस मनीला में ही अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान है। एशियाई डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय भी फिलीपींस मनीला में है। तो फिलीपींस मनीला में दो चीज़ें और हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र है, कौन सा? अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र, यह कहाँ पर? फिलीपींस मनीला में है। और जो एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी कि एडीबी है, एडीबी का मुख्यालय भी फिलीपींस मनीला में स्थित है। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको सेशन पसंद आ रहा होगा, आप लोग सेशन को एंजॉय कर रहे होंगे। और यदि आप लोगों को सेशन पसंद आ रहा है तो फ्रेंड्स इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है ऐसी क्लासेस को बनाने में, और जिस प्रकार से क्लासेस को बनाने में मेहनत लगती है उस प्रकार से वीडियोस पर रिस्पॉन्स नहीं मिलते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सेशन पसंद आ रहा होगा और आप लोग इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में कल फिर से, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।